इंडियन वेर फोर्स के विंग कमांडर अभिनिंदन सकुष्चल वापस अपने देश लौट आये हैं यह खुशी की बात है लेकिन साथ ही एक ऐसा वीडियो वाइरल हो रहा है जिसमें दावा किया जा रहा है कि यह महिला विंग कमांडर अभिनिंदन की पतनी है और वो यह संदेश दे रही है कि इस घटना पर कोई भी राजनीती न की जाए युवा कॉंग्रिस की ऑनलाइन मैग्जीम युवादेश ने अपने ट्विटर हैंडल से एक मिनट आट सेकंड का ये वीडियो पोस्ट करते हुए लिखा है विंग कमांडर अभिनंदन जी की पतनी का संदेश कि सैनिकों के बलिदान पर बीज्वेपी न करे राजनीत पंजाब के मंतरी नवजोस सिंग सिध्धू ने भी इस पोस्ट को रीट्वीट किया है साथ इसा समाजवादी बाड़ी के विधायक राजेश यादव और कॉंग्रेस से वदल के सदस्द से हरविंदर सिंग ने भी इसे क्वीट किया है वहीं NSUI के सदस्द से उने का दावा करने वाले दिनेश सेंगिटा ने पेस्बुक पर यही वीडियो शेर किया है I'm wife of an army officer on behalf of all the families of all the armed forces I request my fellow Indians and especially the political leaders the political leaders not to politicize the sacrifice of our soldiers it takes so much to be a soldier and just imagine the kind of tension the kind of pain the family of Abhinandan is going through right now so please at least till the time the tension is east at Indopark border stop your political rallies and don't you dare I'm repeating again don't you dare to snatch away the credit of our soldiers please please stop counting your tickets and stop doing your politics here please you have enough time to play your politics but not at this time and not at the cost of our soldiers sacrifice it's my humble request to all the political leaders specially the BJP political leaders India today anti-fake news war room ने इस वीडियो की बर्दाल की है और यह पाया है कि यह जो वीडियो है और उसमें दिख रही जो महिला है वो विंग कमांडर अभिनंदन की पत्मी नहीं है इस वीडियो में यह महिला यह भी कह रही है कि सोचिए जरा कि विंग कमांडर के परिवार पर क्या बीत रही होगी यह साफ सिद्ध करता है कि यह महिला विंग कमांडर अभिनंदन की पत्मी नहीं है इंडिया टुडे एंटी फेक न्यूज वार्रूम ने और ज्यादा इस वीडियो और इस महिला की जाँच परताल की वैसे तो मीडिया में विंग कमांडर अभिनंदन और उनकी परिवार के साथ-साथ उनकी पतनी की फोटो और वीडियो भी दिखाया जा रहा है जिससे एक बार फिर से यह सद्ध होता है कि यह महिला विंग कमांडर अभिनंदन की पतनी नहीं है झाल